दोस्तों आज हम पढ़ेंगे रेलगाड़ी संबंधी प्रश्न। रेलगाड़ी से संबंधी प्रश्न में कैसे कैसे प्रश्न पूछा जाता है ये सब पढ़ेंगे, है ना। तो रेलगाड़ी संबंधी प्रश्न पढ़ने से पहले आप लोग को कुछ फार्मूला बता देता हूँ, तो उससे आप लोग को समझ में आ जाएगा। गति समझते हो ना, गति बराबर होता है दूरी बटे समय, और समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, और दूरी बराबर होता है चाल गुणित समय। ये सब समझते हो ना, ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट है, है ना। दूरी बराबर चाल गुणित समय, और समय बराबर दूरी बटे चाल, और गति बराबर होता है दूरी बटे समय। ये सब फार्मूला आप लोग को जानने की ज़रूरत है। चलिए देखते हैं, सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहता है 300 मीटर लंबी एक ट्रेन जिसकी गति 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, अब एक बिजली के खंभे को कितने समय में पार करेगी। मान लो एक बिजली के खंभा है, है ना, और 300 मीटर लंबी एक ट्रेन है और 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, और उस खंभे को कितने समय पार करेगी, यह क्वेश्चन में पूछा है। तो पार करने में लगा समय, समय बराबर क्या हो गया, दूरी बटे चाल। तो दूरी कितने हमारे पास 300 है, चाल कितना है हमारे पास 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। अगर देखो 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, उसको पहले चेंज कर लेते हैं, तो 60 को पाँच बटे अट्ठारह से जब उसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये सब सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से सॉल्व करते हैं, जब 18 को 6 से काटेंगे तो कितना बार में जाएगा, 3 बार में जाएगा, छः कम छः, छः दो बारह, छः तीन अट्ठारह, और 60 को भाग करेंगे तो 10 बार में जाएगा, छः दाम साठ। अभी 3 बार में चला गया है, यहाँ 10 हो गया है। देखो अब क्या क्या बचा है, 300 ऊपर बचा है, नीचे में 10 गुणित पाँच बटे तीन बचेगा। अब ये वाला पाँच जीरो और ये जीरो कट जाएगा 300 में, और 10 का नीचे वाला जीरो का जीरो कट जाएगा। अब 5 से इसको काट देते हैं, पाँच छः का तीस, छः बार में चला गया, और जो नीचे में 3 है, 3 को ऊपर लेंगे तो यहाँ से गुणा हो जाएगा, छः कम छः, छः दो बारह, छः तीन अट्ठारह, छः को 3 से गुणा करेंगे तो 18 आ जाएगा। तो यह खंभा को 18 सेकंड में पार करेगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है 150 मीटर लंबी ट्रेन 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की गति क्या होगी, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, मान लीजिए एक सौ मीटर, एक सौ मीटर लंबी एक ट्रेन है और वाई मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म या पुल जो भी हो उसको टी सेकंड में पार कर लेती है, तो उस ट्रेन की गति क्या होगी ये पूछा है, है ना। तो इसको आप लोग फार्मूला से मैं बता देता हूँ कैसे बनेगा, फिर short trick बनाएंगे। तो इसका फार्मूला हो जाएगा x plus y by T गुना अट्ठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। अब ट्रेन की गति के लिए देखते हैं तो 150 मीटर लंबी एक ट्रेन है उसको एक्स मान लेंगे, और 400 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म है उसको वाई मान लेंगे। तो x plus y by T, T कितना है 20 सेकेंड है ना। तो चलिए इस फार्मूले में रख लेते हैं, तो डेढ़ सौ प्लस चार सौ पचास बटे बीस कर देंगे, और ये अट्ठारह बटे पाँच दिया गया है। अब चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, डेढ़ सौ और चार सौ पचास को जोड़ेंगे तो छः सौ हो जाएगा, और नीचे का बीस, और ऊपर में दिया गया अट्ठारह बटे पाँच है ना। तब इसको सॉल्व करते हैं तो 20 से 600 को भाग देंगे तो कितना बार में जाएगा दोस्तों, तीस बार में जाएगा। बीस से छः सौ भाग करेंगे तो तीस बार में जाएगा, ठीक है। अब तीस ऊपर में आ गया है, अब पाँच से उसको काट देते हैं, तीस को कितना बार जाएगा, पाँच छः का तीस, छः। अब अट्ठारह गुणी छः बचा है, उसको गुणा कर लेंगे तो अट्ठारह छः का एक सौ आठ किलोमीटर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। क्वेश्चन है एक सौ साठ मीटर लंबी एक ट्रेन जिसकी गति चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है। एक, एक, एक ट्रेन है, कितना है, एक सौ साठ मीटर लंबी ट्रेन है और गति कितना है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है ना। और दो सौ मीटर लंबे प्लेटफार्म को कितने समय में पार करेगी, मतलब एक प्लेटफार्म है दो सौ मीटर का, उसको कितने समय में पार करेगी, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। देखो भैया, मैं बार बार समझा रहा हूँ, सामने एग्जाम आ रहा है ना, क्वेश्चन ऐसे ही टाइप का पूछा जाएगा। आजकल तो वैसे भी एग्जाम में कंपटीशन चल रहा है, तो भैया आप अपना समय मत गंवाइए और आज से ही क्या अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, है ना। और ट्रेन रेलगाड़ी जो भी हो, जितने भी सवाल बनेंगे सब पढ़ेंगे, बस सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन को ऑन रखें, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलिए मैं आप लोग को एक ट्रिक बताता हूँ। देखो, एक मीटर लंबी एक ट्रेन है, मान लो एक मीटर एक लंबी ट्रेन है जिसकी गति एस किलोमीटर घंटा है, है ना। और वाई मीटर लंबे एक प्लेटफार्म या पुल को, गुफा को पार करने में लगा समय, तो ट्रेन द्वारा लगा समय कितना है, ये सब फार्मूला मैं बता देता हूँ। तो फार्मूला हो जाएगा एक्स प्लस वाई बटे एस गुणित पाँच बटे अट्ठारह सेकेंड में। तो चलिए इसको फार्मूला से सॉल्व कर लेते हैं। तो ट्रेन द्वारा लगा समय, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ साठ मीटर लंबी एक ट्रेन है उसको एक्स मान लेते हैं और दो सौ मीटर लंबी एक प्लेटफॉर्म है उसको वाई मान लेते हैं और चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है उसको क्या मान लेंगे, एस मान लेंगे, ठीक है। अब जोड़ लेते हैं तो एक सौ साठ प्लस दो सौ को जोड़ लेंगे और बटे में चौवन गुणित पाँच बटे अट्ठारह कर देंगे, ये चौवन एस है, है ना। अब देखो एक सौ साठ और दो सौ को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ साठ आ जाएगा। अब चौवन गुणित पाँच बटा अट्ठारह दिया गया है, अब उसको सॉल्व कर लेते हैं तो अट्ठारह तिया चौवन हो जाएगा और पाँच तिया पंद्रह, तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह हो गया यहाँ पर। अब पंद्रह को तीन सौ साठ से काटेंगे तो कितना बार में जाएगा, चौबीस बार में जाएगा। देखो पंद्रह से पंद्रह दूनी तीस, छः बचा और पंद्रह पंद्रह चौक साठ, तो चौबीस आ गया ना, तो चौबीस सेकेंड हो जाएगा। देखो अब प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करेगी, तो चौबीस सेकंड में पार कर लेगी, है ना। अगर आप लोग ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं और व्यापम की तैयारी करना चाहते हो तो इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एवं नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर रखें। मैं ऐसी ही वीडियो आप लोग के लिए लाता रहूँगा। चलिए दोस्तों, धन्यवाद।